नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dipesh gour में। एंड अभी तक आपने हमारे YouTube channel को लाइक नहीं किया है एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पर क्लिक करें ताकि आप सभी को वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। जैसे कि हमने यहाँ पर डाला था अतिथि शिक्षक भर्ती के बारे में, तो आप सभी का एक कमेंट आ रहा था कि हम वर्ग एक में, वर्ग दो में, वर्ग तीन में बगैर B.Ed D.AD के पढ़ा सकते हैं या नहीं। D.AD है तो हम किस वर्ग में पढ़ा सकते हैं, B.Ed है तो हम किस वर्ग में पढ़ा सकते हैं, डीएलएड है तो हम किस वर्ग में पढ़ा सकते हैं। तो उसी की जानकारी आज मैं आपको यहाँ पर देने वाला हूँ। एंड वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें। एंड अभी तक आपने हमारे वीडियोज़ को नहीं देखे हैं तो जल्दी से जाकर हमारे वीडियोस देखें एंड लाइक शेयर ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले जैसे कि आप सभी को पता है कि अभी हाल ही में G F M S portal पर नए पंजीयन स्टार्ट हो चुके हैं, यानी कि अगर आप गेस्ट फैसिलिटी में पढ़ाना चाहते थे, अतिथि शिक्षक के रूप में पढ़ाना चाहते हैं, तो आपको अभी तक आपने G F M S portal पर पंजीकरण नहीं किया है। जी एफ एम एस का पोर्टल का फुल फॉर्म है गेस्ट फैसिलिटी पोर्टल। इस पर आपने पंजीयन नहीं किया है तो जल्दी से अपना पंजीयन कर लें ताकि आपका भी स्कोर कार्ड यहाँ पर जल्दी से जल्दी अपडेट हो, अपडेट हो सके एंड यहाँ पर आप अपना आवेदन कर सकें। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने डीएलएड कर रखा है या आपने डीएलएड, मैं पहले बताता हूं अगर डीएलएड क्या है, B.Ed क्या है, ए, तो आप किस वर्ग में पढ़ा सकते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे अगर हमारे पास नहीं है तो हम पढ़ा सकते हैं या नहीं। तो सबसे पहले बात कर लें, अगर आपने डीएलएड किया है तो आप केवल वर्ग तीन में ही पढ़ा सकते हैं, ठीक है। डीएलएड केवल वर्ग तीन के उम्मीदवार शिक्षक के लिए है। अगर आपने डीएलएड किया है तो आप केवल वर्ग तीन में पढ़ा सकते हैं। अगर आपने B.Ed D.AD किया है तो आप वर्ग दो और वर्ग एक के लिए पढ़ा सकते हैं, ठीक है। बात हो गई कि आपके पास डी, सबसे महत्वपूर्ण बात, पहली बात, अगर आप डीएलएड करते हैं तो आप वर्ग तीन में पढ़ा सकते हैं और अगर आप D.ED B.Ed करते हैं तो आप वर्ग एक और दो में पढ़ा सकते हैं। मेन बात है, अगर आप डीएलएड करते हैं तो वर्ग तीन में पढ़ाने का मौका इसलिए मिलेगा क्योंकि देखो वर्ग तीन में पोस्ट ज़्यादा खाली रहते हैं, क्योंकि जो भी नई भर्ती होती है, सरकारी भर्ती होती है, वो वर्ग तीन में होती है और उनका प्रमोशन होता है तो उन्हें वर्ग दो या वर्ग एक में योग्यता अनुसार प्रमोशन कर दिया जाता है, इसलिए वर्ग तीन में ज़्यादा गेस्ट की भर्ती निकलती है, ठीक है। और सरकारी भर्ती भी ज़्यादा गेस्ट वर्ग तीन में ही निकलती है। ये तो हो गई बात हमारी B L Ed, D L Ed, B Ed की। अब बात करते हैं हमारे पास D.AD नहीं है, B.Ed नहीं है, तो क्या हम वर्ग और ए, वर्ग एक और दो में पढ़ा सकते हैं?
जी हाँ, बिल्कुल, अगर आपके पास D.Ed B.Ed नहीं है तो आप वर्ग एक और दो में पढ़ा सकते हैं, पर कुछ टर्म एंड कंडीशन है। क्या टर्म एंड कंडीशन रहेगी कि पहली तो ये, आप जिस स्कूल के लिए आवेदन कर रहे हैं वहाँ पर अगर कोई दूसरा आवेदन कर रहा है, ठीक है, आप जिस भी स्कूल के लिए आवेदन कर रहे हैं अगर वहाँ पर दूसरे गेस्ट मतलब दूसरे अतिथि शिक्षक आवेदन कर रहा है और उसके बाद B.Ed है, D.Ed B.Ed है, तो पहले उसको मान्यता दी जाएगी, उसके बाद आपको दी जाएगी, ठीक है। अगर वो किसी कारणवश कैंसिल होता है तो ही आपको रखा जाएगा गेस्ट फैसिलिटी के रूप में, वरना यहाँ से आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा आपके फॉर्म को। इसलिए मैं बोल रहा हूँ आपको दो से तीन स्कूल में आवेदन दे देना है, ठीक है। ठीक है, बात कर लेते हैं डीएलएड की नहीं है और हम वर्ग तीन में पढ़ाना चाहते हैं तो बिल्कुल पढ़ा सकते हैं, सेम कंडीशन रहेगी वर्ग एक दो तीन में। जैसे कि यहाँ पर पांच लोग हैं जिसने अलग-अलग डाला है, ठीक है, दो ने हिंदी में डाला है, दो ने इंग्लिश में डाला है, दो ने मैथ्स में डाला है, ऐसे टोटल छः लोग हैं, ठीक है। आपने भी जिसमें डाला है एक गणित में, यानी कि मैथ्स में आपने भी डाला, तो ठीक है, हमें हिंदी और इंग्लिश वाले से कोई लेन देना नहीं है क्योंकि हमने डाला है मैथ्स में, मैथ्स में आवेदन डाला है तो मैथ्स में दो हैं, आपके पास D A, D L Ed नहीं है और सामने वाले पास भी डी एल एड नहीं है, ठीक है। और अगर उसके पास है तो पहले उसको मान्यता दी जाएगी। अगर दोनों पास डी एल एड नहीं है तो फिर वो स्कूल के ऊपर निर्भर करता है, जिसके अधिक क्वालिफिकेशन होंगे, परसेंटेज ज़्यादा होंगे, उसे मान्यता पहले दी जाएगी। अगर आपके पास डी एल एड है और सामने वाले पास डी एल एड नहीं है तो आपको पहले रखा जाएगा। अगर आप मना बोलते हैं कि हम नहीं करना, हमें नहीं पढ़ाना है, तो ही उस व्यक्ति को रखा जाएगा जिसके पास डी एल एड नहीं है। अगर डी एल एड वाले आवेदन करते हैं तो सबसे पहले उन्हें मान्यता दी जाएगी, बाद में बिना डी एल एड वाले को। तो कुल मिलाकर आपका कमेंट का यही आंसर है कि आपके पास B.Ed, D.Ed, D L Ed नहीं है तो भी आप गेस्ट फैसिलिटी के रूप में, अतिथि शिक्षक के रूप में स्कूल में पढ़ा सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो लेकर आपके साथ जल्दी मिलेंगे। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।